तो दोस्तों अभी की वीडियो में मैं आपको समझाऊंगा कैसे आप paper trading के कोड्स को यूज कर सकते हो, उसके बेसिक कॉन्सेप्ट को कि कैसे paper trading जो कोड आपको प्रोवाइड कराया जाता है फ्री ऑफ कॉस्ट, वो आप कैसे लाइक यूज कर पाओगे अपनी trading स्किल को इंप्रूव करने के लिए फॉर paper trading. ओके, तो सबसे पहले हम लोग यहाँ पे नेक्स्ट लेवल बोर्ड के ऊपर आते हैं। यहाँ पे आने के बाद में हमें क्या करना है, डैशबोर्ड पे आना है। डैशबोर्ड पे आने के बाद में आपको यहाँ पे टूल्स एंड हेल्प पे क्लिक करना है और यहाँ पे सिंटैक्स जनरेटर पे आ जाना है। अब यहाँ से पूरी कहानी स्टार्ट होती है। ये पेज क्या करता है, ये पेज करता है कि आपको सभी कोड जितने भी ब्रोकर को हम लोग सपोर्ट करते हैं उन सभी ब्रोकर के कोड्स को आप यहाँ से क्रिएट कर सकते हैं और खुद भी एल्गो ट्रेडर बन सकते हैं। No issue. Algo trader means आपका काम आपका सिस्टम करेगा और आप क्या करोगे, उस सिस्टम को मॉनिटर करोगे कि भाई काम प्रॉपरली हो रहा है या फिर नहीं हो रहा है। ठीक है, सो यहाँ पे मैं नीचे की तरफ आऊंगा और नीचे की तरफ आने पर देखूंगा कि paper trading कैसे की जाती है। तो paper trading पे क्लिक किया तो paper trading के कुछ यहाँ पे सिंटेक्स आपके सामने अवेलेबल हैं। अब सिंटेक्स तो होते हैं कोड्स, इन कोड्स को यूज कैसे करना है वो चीज आप जरा कॉन्सेप्ट समझिएगा। मान लीजिए मेरा कोई स्टॉक है, मैं चाहता हूं कि भाई देखो मेरा paper trading करना है। मैनुअल हाथों से ट्रेड करोगे तो भी लॉस होते हैं बिकॉज सही एंट्री और सही एग्जिट नहीं हो पाती हमारे डर और लालच के कारण। हम लोग वहां पे पेशेंस के साथ बैठ ही नहीं पाते। बट अगर हम paper trading कर रहे हैं तो हमारा जो अंदर का इमोशन है ना कि हमें लॉस हो सकता है या ऐसा कुछ होगा, वो चीज हमारे ऊपर हावी नहीं होने वाला है। इस कारण आप काफी इजीली लर्न कर सकते हो कि पेशेंस के साथ बैठकर प्रॉफिट बनता है। तो आप रियल अकाउंट के साथ जब काम करोगे तब आई थिंक थोड़ा शांत बैठना सीख पाओगे। ट्रेडर का मतलब ये नहीं होता कि 24 घंटे लैपटॉप की स्क्रीन पर देखता रहे। दे नो कि कब एंट्री करनी है और कब एग्जिट करनी है। जबरदस्ती ट्रेड लेने का मतलब है अपने पैर पर खुद ही कुल्हाड़ी मारना। तो कॉमन सी बात आती है। तो आइए जरा समझते हैं। सबसे पहले यहाँ पे एक सिंटैक्स दिया गया है जिसका नाम है बाय सिंटैक्स। अब इसके अंदर काम कैसे करते हैं, बाय सिंटैक्स का मतलब सिंपल सा है। आपको क्या करना है, मान लीजिए आप tradingview के साथ काम कर रहे हो, तो आपने लास्ट वीडियो अगर देखी होगी, मैंने आई बटन में भी डाल दी है, तो उसमें मैंने समझाया कि कैसे tradingview को कनेक्ट किया जाता है नेक्स्ट लेवल बोर्ड के साथ और कैसे लाइक लाइव ट्रेड की जाती है, वो मैंने करके आपको दिखाया है। अभी की वीडियो में ध्यान से समझना। मान लीजिए मैं कहता हूं कि मुझे एक स्टॉक बाय करना है और मेरा एक इंडिकेटर है, कस्टम इंडिकेटर मैंने खरीदा है और उस इंडिकेटर पे काम करना चाहता हूं, तो भाई किस तरीके से वहां पे बाय सेल बाय सेल होने वाला है मुझे जरा प्रॉपरली समझाओ एंड कैसे उस इंडिकेटर के थ्रू मैं काम कर सकता हूं। तो सबसे पहली बात आती है, मैं आपको tradingview पे ले जाना चाहूंगा। लोगों का सबसे प्यारा, लाइक सबका प्यारा बेसिकली कह सकते हो कि एक इंडिकेटर होता है जिसको सब जानते हैं, जिसका नाम है सुपर ट्रेंड। तो सुपर ट्रेंड पे कैसे काम कर सकते हैं आप paper trading के थ्रू, जरा वो समझ लेते हैं। मान लीजिए मैं कहता हूं भाई देखो मेरे पास समय नहीं है कि मैं पूरे टाइम लैपटॉप की स्क्रीन पर बैठा रहूं, बट मेरे पास एक इंडिकेटर है। देखो ये सुपर ट्रेंड मैं फॉर एग्जांपल बता रहा हूं, आप चाहें तो किसी से इंडिकेटर बाय कर सकते हैं, आप हमारे कस्टम इंडिकेटर यूज कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, तो आप वो भी यूज कर सकते हैं। आप कहते हो कि भाई देखो मुझे टेस्ट करना है, मैं रियल अकाउंट पे काम नहीं करना चाहता, मैंने चार हजार, पांच हजार या दस हजार का कोई इंडिकेटर खरीदा है, मैं पहले उसके रिजल्ट देखना चाहता हूँ पंद्रह दिन फ्री ऑफ कॉस्ट। हमारे सिस्टम को आप फ्री ऑफ कॉस्ट तो यूज कर सकते हो paper trading करने के लिए। तो आपने बोला भाई मैं ऐसा करना चाहता हूं, तो अब क्या होगा, अब आपको मान लो बाय करना है, आपने बोला कि आईसीआईसीआई बैंक है और मैं इसमें फाइव मिनट में ट्रेड करना चाहता हूं और मेरे इंडिकेटर के तहत मुझे अभी बाय सिग्नल पे काम करना चाहिए क्योंकि इसका ओवरऑल ट्रेंड अप ट्रेंड चल रहा है। तो अब काम कैसे होगा, ध्यान से समझना। मान लीजिए मैंने बोला कि बाय के सिग्नल पे बाय करना है, तो बाय के सिग्नल पे बाय करने के लिए मुझे कोड की जरूरत पड़ेगी, जो कोड का नाम क्या होगा, बाय सिंटेक्स। अब बाय सिंटेक्स कोड मैंने यहां से कॉपी किया, कॉपी करने के बाद मैं tradingview के अकाउंट के ऊपर गया। यहां आ जाने के बाद में मुझे यहाँ पे जो बाय लिखा है ना, यहाँ पे बाय के ऊपर मुझे राइट क्लिक करना है। राइट क्लिक करने के बाद में add alert on super trend पे क्लिक करना है। यहाँ पे क्लिक होने के बाद में नेक्स्ट स्टेप रहेगा, विंडो ओपन हो जाएगी। अब असली चीज आती है कंडीशन को फुलफिल करना। कंडीशन मींस मुझे अपने इंडिकेटर का नाम डालना है। आपके पास अगर यहाँ पे आपका कस्टम इंडिकेटर होगा तो वो आपका कस्टम इंडिकेटर यहीं इसी लिस्ट के अंदर दिखाई देगा। ओके, देन मैं अपना चूज सुपर ट्रेंड कर लेता हूँ। सुपर ट्रेंड में दो कंडीशन बनती है, बाय या सेल, ठीक है, या फिर डायरेक्शन चेंज, आप जो चाहें उस पर वर्क कर सकते हैं। तो मैं अभी यहाँ पे बाय पे काम करना चाहता हूँ तो मैंने बाय पे क्लिक किया। ओके, देन यहाँ पे ऑप्शंस, देखो ये ऑप्शन वाला एरिया जो है ना, ये सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। कैसे, अगर मैं यहाँ पे ओनली वंस करता हूँ तो ओनली वंस का मतलब क्या होगा, आप पढ़ भी सकते हो, the alert will only trigger once and will not be repeated. एक बार होने के बाद में अगली बार मान लीजिए बाय का सिग्नल आ गया, उसके बाद सेल का सिग्नल आया, आने के बाद दोबारा बाय तो आएगा ही ना, तो वो बाय के सिग्नल पे ट्रेड नहीं लेने वाला अगर आप ओनली वंस करते हो। ये हमें नहीं करना होता। और उसके बाद वंस पर बार की बात करें तो ये ट्रिगर करेगा हर एक बार, ध्यान रखने की बात है। तो ये चीज आती है। अब थर्ड कंडीशन जो यहाँ पे काउंट होती है वंस पर बार क्लोज, इसका क्या बेसिक मतलब होता है? इसका मतलब ये होता है कि भाई अगर मेरा सिग्नल यहाँ पे आया है और यहाँ पे आने के बाद अगली कैंडल पे मेरा ट्रेड लगना चाहिए जब एक कैंडल पूरी कंफर्म क्रिएट बन जाए। ओके, तो आई थिंक ये बेसिक कॉन्सेप्ट आप समझ गए होंगे ऑप्शंस के अंदर क्या-क्या चीजें बताई जाती हैं। तो मैंने यहाँ पे वंस पर बार क्लोज चूज किया। देन यहाँ पे आप यहाँ पे कोई टाइमिंग वगैरह के साथ कुछ छेड़ नहीं करोगे, आपको यहाँ पे कोई अलर्ट के अंदर कोई छेड़ नहीं करनी है। आपका वेबहुक यूआरएल ऑलरेडी सेव हो चुका है, इसी के थ्रू आप paper trading करते हो और इसी के थ्रू आप क्या करोगे, रियल trading कर पाओगे। रियल trading की वीडियो आई बटन में डाली हुई है या प्लेलिस्ट में जाके चेक कर सकते हो, सब भी वीडियोस आने वाली हैं धीमे धीमे। ओके, अब मैं यहाँ पे क्या करूंगा, मैंने यहाँ पे बोला भाई मैं बाय पे काम करना चाहता हूँ, तो बाय का कोड है तो बाय कोड बोलूंगा मैं इसको, किसके लिए, आईसीआईसीआई ओके बैंक के लिए। तो मैंने यहाँ पे मैसेज के अंदर जो मैसेज लिखा होता है उसको हम कर देते हैं डिलीट, और जो हम कोड को कॉपी करके लाए थे कहाँ से, ये वाला जो कोड था ना, इसको मैंने यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ये लीजिए। इसके बाद मुझे यहाँ पे कोई छेड़ नहीं करनी है, ठीक है, मैंने इसको क्रिएट किया। अब क्या होने वाला है, आप यहाँ पे देखोगे अलर्ट सेगमेंट के अंदर जब आप जाओगे यहाँ पे, तो अलर्ट्स के अंदर आप नोटिस करोगे कि आपका जो इंडिकेटर है उसका जो लाइक सिंटेक्स है वो यहाँ पे आ चुका है, प्लस आपका जो कोड है वो एक्टिवेट है, आप देख सकते हो। तो अब जब भी यहाँ से बाय का सिग्नल जनरेट होगा तो paper trading में आपका यहाँ पे बाय तुरंत हो जाएगा। फर्स्ट पॉइंट क्लियर। देन अब बात आती है, मैं चाहता हूं भाई सेल का सिग्नल आए तो ट्रेड बंद कर दी जाए। अब बंद करने के लिए कौन सा सिंटेक्स यूज होता था? ये वाला एग्जिट पोजीशन। काफी सारे लोग क्या करते हैं, जब बाय करते हैं तो वो सोचते हैं अब हमें सेल का कोड डालना है। ये गलत होता है, सेल का कोड नहीं डालना है, आपके लिए अलग एक कोड होता है। ध्यान से समझो, एक कोड हुआ बाय करने के लिए, एक कोड हुआ सेल करने के लिए, एक कोड हुआ कि सब कुछ जो ट्रेड चल रही है ना उसको बंद कर दो। तो यार आपको ये एग्जिट पोजीशन सिंटेक्स डालना है, ध्यान रखने की बात है। मैंने इसको कॉपी किया, कॉपी करने के बाद मैं जाऊंगा दोबारा यहाँ पे tradingview पे, अगेन वही सारी चीजें करनी है। यहाँ पे मैं किसी भी कैंडल पे आऊंगा, आने के बाद राइट क्लिक करूंगा और ऐड अलर्ट का जो सेगमेंट ऊपर आया ना ये वाला, इस ऐड अलर्ट पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे मेरी जो अलर्ट विंडो है, जो कि ध्यान रखने की बात यह आती है कि आप जितने मिनट के टाइम फ्रेम के चार्ट के ऊपर ये अलर्ट क्रिएट करोगे ना दोस्तों, ये उतने ही मिनट के टाइम फ्रेम के ऊपर आपका सेव हो जाएगा। मान लीजिए आपने दो स्ट्रेटेजी क्रिएट की है, एक फाइव मिनट पर और एक फिफ्टीन मिनट पर। तो आप जब फाइव मिनट वाले अलर्ट को क्रिएट करोगे और जहां पर वो फाइव मिनट में सिग्नल आएगा तो वो इंडिकेटर वहीं पे ही आपको सिग्नल प्रोवाइड करेगा। सेम चीज अगर 15 मिनट के टाइम फ्रेम पे आप काम करोगे तो 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर जब भी वो सिग्नल जनरेट होगा तो वो उसी हिसाब से होगा। देखो मैं ऐड अलर्ट पे जाऊंगा तो अब आप नोटिस करो ये 15 मिनट का टाइम फ्रेम है, तो अब जब 15 मिनट के टाइम फ्रेम पर सिग्नल आएगा तो वो अलग काम करेगा। तो आई विश कि ये चीज आप क्लियर समझ गए होंगे। अभी के लिए मैं इसको 5 मिनट पे करता हूं और राइट क्लिक करता हूं, ऐड अलर्ट पे जाता हूं। जाने के बाद कंडीशन को देखता हूं कि भाई कंडीशन क्या बनानी है। मैंने अपना यहाँ पे जो मेरा इंडिकेटर है लाइक सुपर ट्रेंड, मैं उसको चूज करूंगा। चूज करने के बाद अब मेरा कहना है कि जब ये सेल का सिग्नल आए, ठीक है, बाय के सिग्नल पे तो हमने कर दिया, बाय के सिग्नल पे एक कोड क्रिएट कर चुके हैं, अब यहाँ पे सेल के सिग्नल पे कोड क्रिएट करते हैं। तो मैंने यहाँ पे सेल के सिग्नल पे क्लिक किया, ऑप्शंस के अंदर गया। ऑप्शंस में एज यू नो कि हम वंस पर बार क्लोज यूज करते हैं ताकि कोई भी इंडिकेटर रीपेंट ना हो पाए। देखो दो तरीके के इंडिकेटर होते हैं, एक रिपेंट इंडिकेटर, एक non repaint indicator. Repaint indicator क्या होता है, वो बार बार सिग्नल आता है, बार बार चला जाता है, बार बार आता है, बार बार चला जाता है। बट उनको कैसे सॉल्व किया जाता है, उनको वंस पर बार क्लोज, कि भाई जब सिग्नल आ जाए, आने के बाद कंफर्म होने के बाद अगली कैंडल जब बना दे तब मेरी ट्रेड लगे, तो उसके लिए वंस पर बार क्लोज यूज किया जाता है, ठीक है। और अगर वो नॉन रिपेंट इंडिकेटर है देन आप यहाँ पे इस पे वंस पर बार भी यूज कर सकते हैं। जब आप किसी से कोई इंडिकेटर बाय करें तो पहले उससे पूछ लें कि भाई वो रिपेंट इंडिकेटर है या फिर नॉन रिपेंट इंडिकेटर है, ओके। तो अभी मैंने वंस पर बार क्लोज यूज किया। देन यहाँ पे मैं नीचे आऊंगा, ये क्या करेगा, ये ट्रेड को क्लोज करेगा, ओके। देन मैसेज बॉक्स में जो मैसेज था उसको डिलीट करेंगे और जो कॉपी करके लाए हैं लाइक ये जो क्लोज वाला कोड मैंने ये वाला कोड है, इसको जो कॉपी किया था इसको लाके यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया। ओके, तो ये लीजिए और इसको क्रिएट किया। अब क्या होने वाला है कि भाई मैंने बोला था मेरा जो इंडिकेटर है मैं केवल बाय साइड पर काम करना चाहता हूँ और सेल साइड पर ट्रेड को बंद कर देना चाहता हूँ, ठीक। तो अब क्या होने वाला है, अब जैसे ही बाय का सिग्नल जनरेट होगा तो आपका यहाँ पे जितने शेयर्स, लाइक अभी तो मैंने यहाँ नंबर ऑफ शेयर्स केवल वन रखे हैं, ओके, तो जितने भी शेयर्स आप चाहेंगे उतने शेयर्स आप बाय कर सकते हैं। देखो यहाँ पे भी वन है ना, इसकी क्वांटिटी आप चेंज कर सकते हो, आप यहाँ पे हंड्रेड थाउजेंड तक ले जा सकते हो और इसको सेव कर सकते हो। तो इस तरीके से बाय सेल का कोड क्रिएट किया जाता है। तो ये तो हुई फर्स्ट पॉइंट जो कि आपको ये तीन सिंटैक्स सिंटैक्स समझ में आ चुके हैं। अब बात आती है fully algo buy syntax. Fully algo buy syntax का मतलब क्या होता है, ध्यान से समझना। इसके अंदर क्या चीज होती है कि भाई देखो पीछे अगर कोई ट्रेड चल रही है सेल वाली तो उसको बंद कर दो और जो नेक्स्ट ट्रेड आएगी उसमें बाय वाली कोड नया चालू कर दो। उसके लिए मैं आपको अगेन यहाँ पे कोड क्रिएट करके दिखाता हूँ। मैं इन कोड को क्या करता हूँ, इनको मैं यहाँ पे रिमूव ऑल कर देता हूँ। तो अब ध्यान से समझना अगला कॉन्सेप्ट। अगला कॉन्सेप्ट क्या कहता है, फुल्ली एल्गो बाय सिंटैक्स। इसके अंदर हम कैसे काम करते हैं, मान लीजिए मैंने बोला कि भाई मैं इस पर्टिकुलर स्टॉक के ऊपर केवल बाय पर काम करना चाहता हूं और सेल का सिग्नल आए तो मेरी बाय वाली ट्रेड बंद हो जाए और सेल का सिग्नल सेल चालू हो जाए। मतलब आप समझ रहे हैं कि बाय का सिग्नल आया तो बाय तो कर लिया, ठीक है, और अगर पीछे कोई सेल की ट्रेड है तो उसको बंद कर दो पहले, फिर बाय करो। सेम अब सेल का सिग्नल आए तो पहले बाय वाली ट्रेड को बंद करो, देन वहां पे सेल कंटिन्यू करो। तो इसके लिए हम फुल्ली एल्गो कोड यूज करते हैं, फुल्ली एल्गो बाय सिंटैक्स। इसको कैसे डालेंगे, पहले मैं इसको यहाँ से कॉपी करूंगा, कॉपी करने के बाद जाऊंगा यहाँ पे। अब यहाँ पे बाय सिंटैक्स की बात की जा रही है, तो बाय सिंटैक्स का मतलब मान लो अभी यहाँ पे है मार्केट, अभी यहाँ पे है, मैं कहता हूँ कि बाय का सिग्नल आएगा तो मेरे बाय करो और अगर कोई सेल की ट्रेड है तो उसको बंद कर दो। बट अभी तो कोई ट्रेड है नहीं, तो अभी मैंने यहाँ पे अलर्ट क्रिएट किया, add alert on super trend पे गया, यहाँ पे मैंने क्लिक किया, super trend buy signal once per bar, नीचे आया, कोड को यहाँ पे पेस्ट कर दिया, ठीक है। और यहाँ पे क्या कोड है, ये बाय कोड, ओके, तो मैंने इसको क्रिएट किया। अब क्या होगा, जैसे ही बाय का सिग्नल आएगा तो आपका बाय हो जाएगा और अगर पीछे कोई ट्रेड होती तो वो बंद हो जाएगा। अब मैं चाहता हूं कि भाई देखो सेल का सिग्नल आए तो मेरी बाय वाली ट्रेड बंद हो जाए और मेरी एक नई सेल वाली ट्रेड चालू हो जाए, ठीक है। तो ये चीज भी की जा सकती है। इसके लिए मुझे क्या करना है, अब देखो ये बाय सिंटेक्स था, ये नीचे देखो ये सेल का सिंटेक्स है, तो अब मैं इसको कॉपी करूंगा, यहां पर आऊंगा, यहाँ पे आने के बाद में अगेन राइट क्लिक करूंगा, राइट क्लिक करने के बाद में ऐड अलर्ट पे जाऊंगा, ऐड अलर्ट पे जाने के बाद में अगेन कंडीशन फुलफिल करूंगा, कंडीशन में डालूंगा कि भाई मेरा सुपर ट्रेंड, यहाँ पे मैंने बाय पे तो कोड बना दिया, अब मैं सुपर ट्रेंड सेल पे कोड क्रिएट करना चाहता हूं तो सेल पे क्लिक किया, ऑप्शंस में वंस पर बार क्लोज किया, नीचे आया तो ये क्या है, ये सेल का कोड है।
तो यहाँ पे मैंने सेल पे क्लिक किया, जो मेरा कोड था उसको यहाँ पे मैंने पेस्ट कर दिया और क्रिएट कर दिया। अब इतना करने के बाद में ये जो दो कोड है ना, ये दो कोड आपके कंटिन्यू रन करते रहेंगे। होगा क्या, बाय का सिग्नल आएगा तो सेल वाली ट्रेड बंद हो जाएगी और उसी जगह से जहां से बंद हुई है एक नई ट्रेड चालू हो जाएगी, ठीक है। सेम अब ऊपर जाके जब सेल का सिग्नल आएगा तो सेल के सिग्नल पर मेरी जो पहले बाय वाली ट्रेड चल रही है वो बंद हो जाएगी, एक नई सेल वाली ट्रेड चालू हो जाएगी। तो इसके थ्रू आप पूरा प्रॉफिट अर्न कर सकते हो ऊपर से नीचे तक के। काफी सारे क्लाइंट ऐसे होते हैं जो लोग कहते हैं भाई देखो ये तो चलो इंडियन मार्केट की बात हुई, काफी लोग बाइनेंस पे वर्क करते हैं, बिटकॉइन पे वर्क करते हैं जैसे कि, या फिर वो forex trading करते हैं तो वहाँ पे twenty four into five work होता है और बाइनेंस में twenty four into seven work होता है। तो वो लोग कहते हैं भाई देखो हमारा सुपर ट्रेंड लगाओ और buy sell buy sell buy sell चलाओ। तो ये चीज आप वहां पे इंप्लीमेंट कर सकते हो। इंडियन मार्केट में तो टाइमिंग होती है तो टाइमिंग के हिसाब से ट्रेड बंद हो जाती है, बट बाहर की लाइक मार्केट जो होती है फोरेक्स मार्केट या फिर बाइनेंस बिटकॉइन मार्केट, तो वहां पर आप ये चीज बहुत इजीली इंप्लीमेंट कर सकते हो और आप महीने भर का पूरा डाटा चेक कर सकते हो कि कितना प्रॉफिट लॉस मुझे यहाँ पे निकल कर आया। और कैसे चेक करते हैं वो चीज मैंने आपको बताई दी थी कि आपको डैशबोर्ड पे जाना है, paper trading पेज पर जाना है, वहां पे आपको पूरा आपका प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट जो भी ट्रेड्स लगी होंगी वो आपको वहां पे शो हो जाएंगी। तो यहाँ तक के कोड आई थिंक मैं प्रॉपरली आपको समझा चुका हूँ, ठीक है। यहाँ तक के कोड हम क्लियर कर चुके हैं। देन यहाँ पे नीचे एक कोड आता है, ये वाले कोड की बात करते हैं, इसका मतलब क्या होता है आइए जरा समझ लेते हैं। मैं सबसे पहले इन कोड को डिलीट कर देता हूँ। आई विश कि आपको वीडियो पसंद आ रही होगी, कोई भी बोर नहीं हो रहा होगा, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने सबसे पहले ये इंडिकेटर क्लोज किया। मैं यहाँ पे जाता हूँ, कोई स्ट्रैटेजी चूज करता हूँ। मान लीजिए मैं कहता हूँ भाई सुपर ट्रेंड स्ट्रैटेजी चाहता हूँ, तो मैंने सुपर ट्रेंड की ये स्ट्रैटेजी है ना, इसको क्लिक कर लिया। क्लिक करने के बाद में मैंने इसको देखा कि भाई ये बाय करवाता है, सेल करवाता है, इस तरीके से यहाँ पे एंट्री एग्जिट होती है, ठीक है। तो मैंने क्या किया कि भाई देखो मेरा बाय सेल होता रहे खुद ब खुद और मुझे केवल एक ही कोड क्रिएट करना पड़े, उसके अलावा कोई कोड भी क्रिएट ना करना पड़े और देखना भी ना पड़े। तो इसके लिए मुझे क्या करना है, सिंटैक्स ऑर्डर यहाँ पे जाना है। यहाँ पे मैं जाऊंगा, कॉपी कोड क्रिएट करूंगा, यहाँ पे जाऊंगा, यहाँ पे जाने के बाद में ये स्ट्रेटजी है ना, इसके ऊपर राइट क्लिक करूंगा। राइट क्लिक करने के बाद में यहाँ पे add alert on super trend strategy आ जाता है, मैं यहाँ पे क्लिक करूंगा। यहाँ पे आप देखोगे तो आपको थोड़ा सा डिफरेंस दिखाई देगा। पहले आप यहाँ पे कंडीशन में क्या कर सकते थे, इंडिकेटर को लगा सकते थे, उसकी कंडीशन को फुलफिल कर सकते थे, बट अभी की कंडीशन ऐसी होगी कि बाय और सेल दोनों तरफ कोई भी इंडिकेटर के अलर्ट नहीं बना सकते आप। आपको केवल यहाँ पे कंडीशन फुलफिल करनी है कि भाई कंडीशन क्या है मेरी, सुपर ट्रेंड स्ट्रेटजी, बात खत्म। ऐसे ही आप किसी से कोई स्ट्रेटजी बाय करते हो तो वो ऐसे ही आती है, ध्यान रखो। ये मैं आपको बता रहा हूँ कि कैसे आप स्ट्रेटजी के ऊपर paper trading कर सकते हो बहुत ही ईजी तरीके से। तो यहाँ पे हमने स्ट्रेटजी चूज की, देन यहाँ पे हम नीचे की तरफ आएंगे, नीचे की तरफ आप देखोगे तो आपका वेबहुक सब कुछ वही है। यहाँ पे मैं क्या करूंगा, स्ट्रेटजी ओके, स्ट्रेटजी ए डाल देता हूँ कि भाई मेरी एक स्ट्रेटजी है जो कि रन हो रही है। यहाँ पे सब कुछ जो आप देख सकते हो यहाँ पे लिखा था, मैं इसको डिलीट कर देता हूँ और यहाँ पे जो कॉपी करके लाया था वो मैंने कोड यहाँ पे डाल दिया। अब यहाँ पे आप क्वांटिटी चेंज कर सकते हो कि भाई मैं थाउजेंड शेयर्स के अंदर काम करना चाहता हूँ, ठीक है। ये खुद ब खुद बाय सेल ट्रेड क्लोज जो भी करना चाहते हो। अगर स्ट्रेटजी के अंदर कहीं पे टेक प्रॉफिट का ऑप्शन भी होगा ना, लाइक हम जो आपको स्ट्रेटजी प्रोवाइड कराते हैं उसमें टेक प्रॉफिट, स्टॉप लॉस सब कुछ होता है। इस स्ट्रेटजी में नहीं है बिकॉज ये फ्री ऑफ कॉस्ट वाली स्ट्रेटजी है। तो आप क्या कर पाओगे, आप एंट्री लोगे और वो खुद ब खुद ट्रेड क्लोज कर देगा, खुद ब खुद स्टॉप लॉस टच कर देगा, आपसे पूछने वाला भी नहीं है, ठीक है। सो अब मैं इसको क्या करूंगा, क्रिएट करूंगा। क्रिएट करने के बाद में केवल एक सिंगल अलर्ट क्रिएट होगा और ये अलर्ट जो आप देख सकते हैं आपका अलर्ट जो है प्रॉपरली वर्क करेगा और प्रॉपरली वर्क करके आपको प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट की पूरी इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कराएगा, जिसको कि आप paper trading डैशबोर्ड के ऊपर, जो कि कहाँ पे आता है, डैशबोर्ड पर जाने के बाद में लाइक यहाँ पे paper trading वी टू लिखा होता है, यहाँ पे आप बहुत इजीली चेक कर सकते हो कि मेरा क्या प्रॉफिट लॉस स्टेटमेंट अभी तक चल रहा है। ओके, सो ये चीज की जा सकती है। देन अगेन मैं यहाँ पे आता हूँ, यहाँ पे आने के बाद मैं tools and help and syntax पे क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद में नीचे की तरफ कोड बनते हैं और paper trading पे क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद में ओपन पेपर सिंटैक्स, ओके, तो यहाँ पे ऑप्शन का पेपर सिंटैक्स है। एज यू नो आप यहाँ पे बहुत इजीली काउंट कर सकते हो कि क्या चीज़ें डाली जा रही हैं। यहाँ पे आप किस मंथ के ऑप्शंस के अंदर काम कर सकते हो, कितनी क्वांटिटी है। ये आप डायरेक्टली बैंक निफ्टी के लाइक या निफ्टी के आप डायरेक्टली स्पॉट प्राइस पे लगा सकते हो, या फिर जो हमारे फ्यूचर डेरिवेटिव होते हैं उनके ऊपर भी आप लगा सकते हो और वहाँ पे कॉल एंड पुट का डाटा फिल करके आप paper trading चेक कर सकते हो। सो आई विश कि ये paper trading options, paper trading आप खुद समझ जाएंगे जब आप ऊपर वाली trading को खुद इंप्लीमेंट करेंगे अपने काम के ऊपर, ठीक है। सो ये बहुत ही ईजी चीज़ काउंट होती है। तो इस वीडियो को अभी मैं यहीं पे रोकता हूँ बिकॉज वीडियो काफ़ी लंबी हो चुकी है। जिन लोगों ने लास्ट तक वीडियो देखी है प्लीज़ कमेंट करके बताना, एंड अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक करना, नहीं पसंद आई है या कुछ भी ऐसी इन्फॉर्मेशन है जो कि आपको पहले से पता थी और ये इन्फॉर्मेशन यहाँ पे मैं कुछ गलत बता रहा हूँ तो प्लीज़ यार वीडियो को डिसलाइक करो, कमेंट करो कि यहाँ पे ये गलती की गई है, ठीक है। सो आप देख सकते हो कैसे हम लोग यहाँ पे paper trading कर सकते हैं। तो paper trading से रिलेटेड आई थिंक लास्ट वीडियो है, इसके बाद में कोई वीडियो डालने की जरूरत नहीं है paper trading से रिलेटेड, आप इसको देखकर खुद ब खुद सीख सकते हैं। और अब हम बात करेंगे नेक्स्ट वीडियोस के अंदर कैसे आप फुल्ली ऑटोमेशन सिस्टम को यूज कर सकते हैं इन सभी ब्रोकर के साथ में। आप डिफरेंट डिफरेंट प्लेलिस्ट में जाइएगा और आपका जो ब्रोकर होगा उसको चूज कीजिएगा एंड आप खुद ब खुद paper trading कर सकते हैं, उसमें कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। प्लस पेपर के बाद में आप रियल अकाउंट के साथ में हमारे साथ फुल्ली ऑटोमेशन trading भी कर सकते हैं। तो वीडियो को बंद करते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट इंपॉर्टेंट वीडियो के अंदर।